पाठ 18 निबंध लेखन essay Writing. गणतंत्र दिवस। सदियों की गुलामी के बाद 15 अगस्त रक्षाबंधन। भारतवर्ष त्योहारों का देश है। यहाँ के त्योहारों का उद्देश्य लोगों में एकता तथा मित्रता को बढ़ाना है। इन्हीं पर्वों में रक्षाबंधन का पर्व परस्पर प्रेम एवं रक्षा का संदेश देता है। रक्षाबंधन का पर्व श्रावण मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। प्राचीन काल से यह पर्व मुख्यतः आर्यों का पर्व रहा है। आर्य लोग यज्ञ के उपरांत रक्षा सूत्र अपने दाहिने हाथ में बांधते थे और एक दूसरे की रक्षा का संकल्प लेते थे। रक्षाबंधन के पर्व का ऐतिहासिक महत्व भी है। रानी कर्मवती ने हुमायूं को राखी भेजी थी। हुमायूं भी धर्म भाई बनकर कर्मवती की रक्षा के लिए निकल पड़ा था। वर्तमान समय में यह पर्व मुख्य रूप से भाई बहन का पर्व बन गया है। रक्षाबंधन के दिन बहनें पूजा करके अपने भाइयों को राखी बांधती हैं, तिलक लगाती हैं, आरती उतारती हैं और मिठाई खिलाती हैं। भाई भी बहनों को उपहार देते हैं तथा उनकी रक्षा का संकल्प लेते हैं। भाई बहनों के पवित्र प्रेम के सूचक इस पर्व को राष्ट्रीय त्योहार के रूप में मनाया जाना चाहिए।
एक दूसरे को रक्षा सूत्र बांधकर अपनी एकता को बढ़ाना चाहिए। इस दिन हजारों बच्चे देश के राष्ट्रपति एवं प्रधानमंत्री को रक्षा सूत्र बांधते हैं। रक्षाबंधन का पर्व बहुत ही पवित्र पर्व है। वास्तव में यह पर्व देश में एकता की भावना को मजबूत करता है, निर्बलों की रक्षा का संदेश देता है। इस पर्व को अत्यंत हर्ष और उल्लास के साथ मनाना चाहिए। मेरा जन्मदिन। मैं उस दिन का इंतजार पूरे साल बड़ी उत्सुकता के साथ करता हूँ, जब सबके आकर्षण का केंद्र होता हूँ। सबकी शुभकामनाएं मुझ पर बरसती हैं। सगे संबंधियों, मित्रों से मिलन होता है और मुझे तरह-तरह के उपहार मिलते हैं। वह दिन होता है मेरा जन्मदिन। प्रतिवर्ष को मेरा जन्मदिन मनाया जाता है। इस दिन प्रातः उठकर मैं सभी बड़ों का अभिवादन करता हूँ। नहा धोकर भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि वह मुझे शक्ति प्रदान करें ताकि मैं पढ़ लिख कर अपने देश का नाम रोशन कर सकूं। इस दिन मैं पापा के साथ मंदिर जाकर प्रसाद चढ़ाता हूँ। इस दिन मेरे घर उत्सव का माहौल रहता है। रात को मैं केक काटता हूँ और हैप्पी बर्थडे की ध्वनि से सारा घर गूंज उठता है। सभी लोग तुम जियो हजारों साल, साल के दिन हो पचास हजार गीत गाकर मेरी लंबी आयु की कामना करते हैं। इस अवसर पर सांस्कृतिक कार्यक्रम भी होते हैं। मेरे मित्र एवं सगे संबंधी मुझे तरह-तरह के उपहार देते हैं। इस अवसर पर उन्हें प्रीति भोज दिया जाता है। मेरी माँ बच्चों को चॉकलेट बांटती हैं। सभी मिलकर तरह-तरह के खेल खेलते हैं। वास्तव में मेरा जन्मदिन पर्व जैसा खुशियों से भरा होता है। इस दिन का मुझे बेसब्री से इंतजार रहता है। ईद। हमारा देश भारत विभिन्न संस्कृतियों का संगम है। हमारे देश में अनेक धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं। वे एक दूसरे के साथ मिलजुल कर अपने पर्व मनाते हैं। ईद मुसलमानों का प्रमुख त्योहार है। यह भाईचारे की भावना को दर्शाता है।
ईद का त्योहार इस्लाम धर्म के पैगंबर हज़रत मोहम्मद साहब की याद में मनाया जाता है। हज़रत मोहम्मद साहब की याद में लोग एक महीने पहले ही रोज़ा उपवास रखते हैं। इस महीने को रमज़ान का महीना कहते हैं। रमज़ान की समाप्ति पर ईद का पर्व आता है। ईद के दिन सभी नए नए कपड़े पहनते हैं। मस्जिदों में जाकर नमाज पढ़ते हैं। इस दिन सभी मुसलमानों के घरों में सेवैयां तथा तरह तरह के पकवान बनते हैं। ईद मुबारक कहकर हिंदू मुसलमान सभी एक दूसरे के गले मिलते हैं और एक दूसरे को बधाई देते हैं। ईद का पर्व वास्तव में एकता और खुशी का पर्व है। इस पर्व को मिलजुल कर मनाना चाहिए। एक दूसरे के साथ प्यार और खुशियां बांटनी चाहिए।